मैं आनंद। जैसा कि लास्ट टाइम मैंने आपको एक वीडियो दी थी कि कैसे registration करेंगे आप कोविड vaccine लगवाने के लिए, तो उस registration के दौरान मुझे आज की डेट मिली थी, यानी कि बाईस मई। आज मेरा डे है कोविड vaccine लगवाने के लिए। जो vaccine लगाई जा रही है, यानी जिस vaccine के लिए मेरा registration हुआ था वो थी covishield. तो आज मैं तैयार हूँ vaccine लगवाने के लिए और मैं जा रहा हूँ vaccine लगवाने और बताऊंगा आपको कि कैसे vaccine लग रही है और उससे कोई साइड इफ़ेक्ट है या नहीं है। बने रहिए वीडियो के साथ और शेयर करिए और लोगों के साथ, ताकि vaccine को लेकर जितनी भी अफवाहें हैं वो दूर हो सकें और हर कोई vaccine का उपयोग कर सके, फ़ायदा उठा सके और जल्द से जल्द कोरोना महामारी को इस देश से भगा सके। तो आ गया हूँ मैं सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र पे, जहाँ लगनी है मेरे को vaccine और यहीं का मेरे को अपॉइंटमेंट मिला है। यहाँ सबसे पहले हमें यहाँ के बाहर के काउंटर पे जाना है, जो
जो कि वो काउंटर ये दिख रहा है। अभी इस काउंटर पे भीड़ नहीं है, देखते हैं आगे क्या होता है। इस काउंटर पे जनरली आपने जो डाटा पहले अपने registration के दौरान दिया था, लाइक मोबाइल नंबर, आपका नाम, आपका डेट of बर्थ एंड आपका एड्रेस, और उस registration के दौरान जो आपको फोर डिजिट का पिन मिला था वो बताना है। उस पिन को और उस डाटा को यहाँ पे ये जो अंदर हैं इस काउंटर के, वो अपने रजिस्टर में नोट करेंगी एंड इसके साथ साथ आपके आधार कार्ड का नंबर भी वो लिखेंगी। Then इनके इंस्ट्रक्शन पे vaccine आगे लगेगी, यानी कि ऊपर की तरफ इस हॉस्पिटल में। तो लेके चलता हूँ मैं आपको ऊपर की तरफ। ये हॉस्पिटल वैसे तो काफ़ी बड़ा है, चलिए बाकी का देखते हैं अंदर चल के। काफ़ी ठीक ठाक लग रहा है माहौल, चलते चलिए चलते चलिए। और ये यहाँ देख सकते हैं आप, साइड्स में दीवारों पे इंडिकेशन दिए गए हैं, इंडिकेशन किए गए हैं कि vaccine किस तरफ लगनी है और vaccine के लिए किधर जाना है। यहाँ आते ही सबसे पहले ये आपके नीचे जो पर्ची मिली थी उससे एक फॉर्म को भरेंगे, यानी ये एक certificate टाइप का है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं vaccine लग, लगवाने के लिए लोगों के अंदर काफ़ी उत्साह है, काफ़ी लोग हैं। मैं कोशिश करूँगा कि आपको अंदर तक की भीड़ को दिखाने में हेल्प कर पाऊँ। तो ये आप देखिए कि अंदर भी काफ़ी लंबे दायरे से ये भीड़ आ रही है और मुझे देख के और आपको भी देख के बहुत खुशी होगी कि ये सब लोग इतने एक्साइटेड हैं vaccine लगवाने के लिए। जैसे ही आप अंदर जाएंगे, यहाँ पे लेडीज़ और जेंट्स जेंट्स की लाइन अलग अलग है। अंदर जाएंगे तो अंदर आपको डॉक्टर साहिबा अपने मोबाइल के ऐप के थ्रू आपने जो डाटा दिया है उसको मैच करेंगी और वो डाटा अगर मैच होता है then आपको vaccine के लिए आगे की तरफ भेजेंगी। ध्यान देने वाली बात यह है, आप वही मोबाइल नंबर यहाँ पे बताइएगा जिस मोबाइल नंबर से आपका registration हुआ है और उसके साथ साथ फोर डिजिट का पिन जो उस मोबाइल नंबर पे आया है। मैंने ये सब बताया, इस सब को बताने के बाद सक्सेसफुल मेरा डाटा मैच हुआ और मैं जाकर बैठ गया हूँ vaccination की चेयर पे। मेरे बराबर में नर्स हैं जो कि vaccine लगा रही हैं, देख सकते हैं आप, उन्होंने इंजेक्शन में covishield भरी और मेरे अपा आर्म में लगा दी। और यहाँ आप देख सकते हैं कितनी इजीली ये मेरे आर्म में चली गई, मुझे पता भी नहीं लगा बिल्कुल कि कब vaccine मेरे अंदर गई। मैंने डॉक्टर साहब से जो उन्होंने मुझे एक certificate टाइप का पर्चा भर कर दिया था उसे मांगा, उन्होंने मुझे वो दिया, यानी मेरा vaccination फर्स्ट डोज कंप्लीट। अब आप देख सकते हैं बाकी के लोगों के भी vaccine कैसे लग रही है। जस्ट नर्सेज क्या कर रही हैं, इंजेक्शन में आपके covishield vaccine को इंसर्ट कर रही हैं, यानी उसको फिल कर रही हैं और सीधा लाके आपके अपर आर्म में लगा दे रही हैं। आपको बिल, बिल, बिल्कुल भी पता नहीं लगेगा कि कब vaccine आपके आर्म में हो गई। ये देखिए, इस लड़की को आप देख सकती हैं, ये काफ़ी नर्वस है, बट नर्वस होने की कोई ज़रूरत नहीं है, कुछ भी इसका साइड इफ़ेक्ट नहीं है ऐसा हमको पता है। हालांकि मार्केट में तो बहुत सी रूमर्स हैं। इनको देखिए आप कितने उत्साहित हैं vaccine लगवाने के लिए, एकदम अपनी अपा आर्म को खाली करते हुए टी शर्ट को ऊपर की तरफ ले जाके आराम से बैठे हैं, इंतज़ार कर रहे हैं vaccine का। एक चीज़ ये भी ध्यान रखिएगा, जब आप vaccine लगवाने जाएं तो कोशिश करें कि थोड़ी लूज़ टी शर्ट पहन के जाएं, because आपके अपा आर्म में जब vaccine लगेगी तो आपको अपनी जो आस्तीन है यानी कि जो स्लीव है वो ऊपर करनी पड़ेगी, और अगर आप शर्ट पहनेंगे या कोई भी टाइट कपड़ा पहनेंगे तो ऊपर करने में आपको काफ़ी दिक्कत आएगी। जैसे आप इनको देख सकते हैं, इन्होंने कंधे पे से ही नीचे टी शर्ट कर दी है, तो ये शायद आपको भी अनकंफर्टेबल लगेगा, तो इस सब चीज़ का भी ध्यान रखिएगा। देखिए आप किस तरह ये इंजेक्शन में इंजेक्शन को इंसर्ट कर रही हैं, यानी covishield vaccine जो कि लगाई जा रही है उसको इंसर्ट कर रही हैं। इनको आप देखिए, ये भी बड़े दिक्कत में हैं शायद, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। vaccine लगवाने के बाद इस बाहर के एरिया में आपको बैठना पड़ेगा तकरीबन आधा घंटा। उसके बाद इनके पास जाइए आप, ये आपको कुछ टैबलेट्स देंगी। ये टैबलेट्स आपको तब खानी है जब फीवर वीवर आए आपको।
हेलो दोस्तों, आज मेरा vaccine लगवाने के बाद दूसरा दिन है, यानी कि कल बाईस मई को एक बज के पैंतालीस मिनट के अराउंड मेरी vaccine लगाई गई थी। उसके बाद मैं थोड़ा बाहर घूमा फिरा एंड रात के तकरीबन ग्यारह बजे के आसपास मेरी बॉडी गर्म होने लगी, यानी कि मुझे बुखार से आने के पहले के जो सिम्टम्स होते हैं, जैसे कि बॉडी में हरारत होना, ऐसा होने लगा और पूरी रात मेरी बॉडी को हरारत रही। हालांकि इसे मैं बुखार नहीं कह सकता, because बुखार आता है तो पूरी बॉडी टूट जाती है, कुछ करने का मन नहीं करता है, बट मेरे साथ ऐसा नहीं है, ये सिर्फ हरारत है। हालांकि मेरे और दोस्तों की भी vaccine लगी है, उनके साथ ऐसा कुछ नहीं हुआ है। उनके सिर्फ जहाँ पर vaccine लगी है, यानी कि यहाँ पर vaccine लगाई गई थी, वहाँ पे पेन है। हालांकि मेरे भी बहुत हल्का सा पेन है जो कि इंजेक्शन लगने का हो सकता है शायद, या अक्सर कर vaccination के बाद भी पेन होता है। मेरी कंडीशन इस समय हरारत में है, यानी बुखार से पहले वाला सीन है, बॉडी थोड़ी सी गर्म है, बट ये बुखार नहीं है, यानी कि अभी तक मुझे किसी भी तरह का साइड इफ़ेक्ट नहीं है जैसा कि अफवाहों में बताया जा रहा है। अभी बज रहे हैं तकरीबन आठ बज के पंद्रह मिनट। अगला वीडियो मैं आपके लिए कल लेके आऊँगा, आज के पूरे दिन का डाटा कल बताऊंगा। हालांकि मेरा खाना पीना सब नॉर्मल है, नथिंग स्पेशल, और कोई भी शायद परहेज टाइप का नहीं है।
टाइम आठ बज के बीस मिनट हो रहे हैं और कल मैंने भी तकरीबन इसी टाइम के अराउंड आपको अपडेट दिया था, तो ये अपडेट आपके लिए चौबीस घंटे बाद है। कल मुझे तकरीबन ग्यारह बजे के अराउंड थोड़ा सा फीवर आ गया था और उस फीवर को दूर करने के लिए जो vaccination के दौरान टैबलेट्स दी गई थी, यानी कि पैरासीटामोल उन्होंने दी थी, वो टैबलेट मैंने खाई थी। ब्रेकफास्ट करने के बाद टैबलेट खा के मैं सो गया था। फिर मुझे पसीना आया। पसीना आने के बाद, यानी कि पसीना ही मेन कॉज होता है बुखार के उतरने का, फीवर मेरा उतर गया। फिर पूरा लाइफ मतलब पूरा टाइम लाइफ स्टाइल मेरा नॉर्मल रहा शाम तक। शाम को फिर मैंने खाना वाना खाया। खाना खाने के बाद आ, फिर से मैंने एक टैबलेट ली। तब फीवर नहीं था बट फिर भी एज अ प्रिकॉशन पहले से मैंने एक और पैरासीटामोल खाई। खाने के बाद दूध पिया। दूध पीने के बाद रात तकरीबन मैं ग्यारह बजे साढ़े ग्यारह बजे के अराउंड सो गया। उसके बाद सुबह फिर साढ़े चार बजे उठा। साढ़े चार बजे जब मैं उठा तो मेरे को कोई फीवर, कोई हरारत, कोई भी सिम्टम्स नहीं थे किसी भी तरह के। थोड़ा बस माइल्ड पेन है अपर आर्म में, जो कि टीकाकरण के बाद अक्सर कर रहता है। तो बाकी के जो फ्रेंड्स हैं मेरे, उनको कोई बुखार वगैरह फीवर वगैरह नहीं आया है, बस थोड़ा सा माइल्ड पेन है, वो भी ख़त्म हो रहा है। vaccination के दौरान जो उन्होंने प्रिकॉशन बताए गए थे, कुछ खास प्रिकॉशन नहीं है, सिर्फ इतना ही बोला था कि अगर आपको फीवर आए तो ये पैरासीटामोल खा लेना। बहुत से लोग पैरासीटामोल की जगह क्रोसिन भी खा सकते हैं, because अगर आपके ज़्यादा पेन हो रहा है तो क्रोसिन आपके लिए डबल इफेक्टिव होगी। ठीक है, अब मैं बिल्कुल नॉर्मल हो गया हूँ, बिल्कुल फिट एंड फाइन हूँ, किसी भी तरह का टेम्परेचर इंक्रीज़ नहीं है, ना हरारत है ना फीवर, बस थोड़ा सा माइल्ड पेन है। उम्मीद करते हैं ये भी बहुत जल्दी ख़त्म हो जाएगा। अगला वीडियो कल।
आज मेरा चौथा दिन है और vaccine लगवाने के बाद ये मेरा चौथा दिन है। अभी मुझे vaccine के लगने के बाद कोई भी दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ा है, बस थोड़ा सा माइल्ड पेन कल तक था मेरे और अब बिल्कुल ये पेन ठीक हो गया है। इसके साथ साथ जो पहले मुझे हरारत हुई थी अब वो भी नहीं है। जो बीच में मुझे फीवर आ गया था, यानी कि थर्ड डे मुझे vaccine के बाद फीवर आ गया था तकरीबन छः घंटे के लिए, वो फीवर भी मुझे पैरासीटामोल या क्रोसिन लेने के बाद ठीक हो गया था। और अब मैं बिल्कुल एकदम परफेक्ट हूँ, मुझे कोई माइल्ड पेन नहीं है, कोई भी फीवर का सिम्टम्स नहीं है, ना ही मेरी बॉडी को हरारत है। मैं प्रॉपर अपने काम कर रहा हूँ जो करता रहता हूँ, पढ़ना लिखना, इधर उधर आना जाना, इसके साथ साथ आप लोगों तक अपनी वीडियो पहुँचाना, इस कोरोना vaccine यानी कोविड नाइन्टीन vaccination की आपको इन्फॉर्मेशन देना। तो जितने भी लोग vaccine के बारे में रूमर्स फैला रहे हैं वो सारी की सारी गलत हैं। इसके साथ साथ मैं उम्मीद करूंगा कि शाम को आपके लिए कुछ और जानकारी भी दे पाऊँ। हेलो दोस्तों, तो मुझे कई दिन हो गए हैं आप तक इस vaccination के प्रोसेस को और vaccination के बाद होने वाले अप डाउन्स को आप तक लाने के लिए। आज मेरा ये अगला दिन है और आज के दिन में मैं बिल्कुल नॉर्मल हो गया हूँ। मुझे कोई भी बुखार, कोई भी जो माइल्ड पेन था वो भी एकदम ठीक हो गया है। बाकी के मेरे vaccination के बाद मेरे कई सारे दोस्त, उनके mother father, siblings and cousins सभी लोग vaccine लगवाने गए हैं और कई लोग vaccine लगवा के आ चुके हैं।
जितनी लंबी लाइन आपको उस vaccine सेंटर पे दिखाई दी थी, उस लंबी लाइन से आप ये अंदाज़ा बिल्कुल मत लगाइए कि वहाँ पे हमें ज़्यादा टाइम खपाना पड़ेगा। ये जितनी लंबी लाइन है लेकिन उसमें vaccination लगाने के दौरान टाइम नहीं लग रहा है, बहुत ही कम टाइम लगता है। लाइक vaccine लिया और तुरंत इंसर्ट कर दिया, लग गई आपकी vaccine. ये लाइन बहुत जल्दी ख़त्म हो जाती है। ये टाइम आपका एक राशन की दुकान पे लिए जाने वाले सामान से भी कम टाइम के बराबर है। यानी कि आप किसी भी शॉप पे अगर एक टॉफ़ी भी लेने जाएंगे तो वो शॉपकीपर आपको जितनी देर में टॉफ़ी निकाल के देगा उससे भी कम टाइम आपका vaccine लगवाने में खर्च होगा। तो मेरा कहना, मेरा सजेशन यही है कि आप सभी लोग भी vaccine लगवाने जाएं। इससे हालांकि थोड़ा बुखार आ सकता है और थोड़ा माइल्ड पेन हो सकता है, जो कि अच्छी बात है, because vaccination के काम करने का तरीका भी यही होता है। इसी से हमें पता लगता है कि हमारे अंदर एंटीबॉडीज़ बनना स्टार्ट हो गए हैं, because जब बॉडी में एंटीबॉडीज़ बनते हैं तो हमारी बॉडी का टेम्परेचर इंक्रीज होने लगता है। इसी को हम बुखार के नाम से फिर जानने लगते हैं। गवर्नमेंट के इस प्रोसेस की सराहना करनी चाहिए, जिस हिसाब से उन्होंने vaccine सेंटर को अरेंज किया है काफ़ी अच्छा है। और अब तो आपको registration कराने के लिए ज़रूरी नहीं है कि आपके पास खुद का मोबाइल हो, आप किसी भी सी एस सी यानी कॉमन सर्विस सेंटर पर जाकर भी फ्री में vaccination की डेट यानी registration ले सकते हैं। इसके साथ साथ आप डायरेक्ट ही vaccination सेंटर पे जाके वहां अपना registration करा के भी vaccination ले सकते हैं। ये मेरा पहला डोज है और मेरे मेरे दोस्तों का जो एक्सपीरियंस रहा वो बहुत ही फैंटास्टिक रहा। हालांकि vaccine लगवाने के दौरान ऐसा या दवा लेने भी अगर हम किसी डॉक्टर के पास जाते हैं तो भी हमें इससे कहीं ज़्यादा टाइम स्पेंड करना पड़ता है, लेकिन यहाँ पे बहुत कम टाइम स्पेंड करना पड़ा और इजीली सब कुछ हो गया, किसी भी तरह का कोई फियर नहीं है। कुछ चीज़ें ध्यान रखिएगा जब आप vaccination लगवाने जाएं, एक तो मुंह पे मास्क लगा के जाएं, डबल मास्क यूज़ करें, साथ में लूज टी शर्ट पहन के जाएं जिससे कि इसको ऊपर करने में आपको इजी गोइंग हो। वरना आपने देखा ही होगा किसी ने यहाँ से टी शर्ट को नीचे किया है तो बहुत से लोगों को अपनी टी शर्ट कटवानी पड़ गई है, because vaccine आपके यहाँ इंसर्ट होनी है। इन सब बातों का ध्यान रखें। जितनी भी रूमर्स हैं उनको अपने मन से निकाल दें, एकदम बेफिक्र बेचैन होकर vaccine लगवाएं। इसके साथ साथ अपने आसपास के लोगों को भी vaccine लगवाने के लिए जागरूक करें, उनको भी vaccine लगवाने के लिए ले जाएं। हमारी कंट्री में बहुत बड़े बड़े लोगों ने, बहुत बड़े बड़े मिनिस्टर्स ने, एम्स के डायरेक्टर्स ने, सभी लोगों ने vaccine लगवाई है और ये बहुत अच्छी बात है कि हमारे देश में सभी को vaccine लगवाने की कोशिशें दर बर दिन ब दिन बढ़ती जा रही हैं और उम्मीद करेंगे बहुत ही जल्द सारी जनता को ये vaccine लग जाए। बने रहिए मेरे साथ। इसके साथ साथ एक जानकारी और, अब मैंने अपने चैनल का नाम Anand Raj Chemistry से Little Professor Things कर लिया है, तो उम्मीद करूंगा आपको अगली बार इस चैनल तक आने में कोई दिक्कत ना हो। अभी आप मेरे चैनल को Anand Raj Chemistry के नाम से भी सर्च कर सकते हैं, हो सकता है Little Professor Things के नाम से ये भी सर्च ना हो रहा हो, बहुत जल्दी ये इसके नाम से भी सर्च होने लगेगा। Thank you.